मेरे अजीज़ रिटायर्ड फ़ौजी अफसरों और जवानों, आप हमसे ही हैं क्योंकि आपका ताल्लुक मुल्क की सरहदों का दिफा करने वाले इदारों से है। आप में से किसी ने सियाचिन के बर्फ़पोश पहाड़ों पर मशकें झेली होंगी, किसी ने भारतीय सरहदों पर दुश्मन की गोलियों का सामना किया होगा, किसी ने साबका कबायली इलाकों में दुनिया की मुश्किल तरीन जंग लड़ी होगी। आप लोग तो कभी कभी हमारी हुब्बुल वतनी पर शक कर लेते हैं, लेकिन हमें आपकी हुब्बुल वतनी पर कोई शक नहीं। ताहम हमारे और आपके दरमियान जो असल रिश्ता और मीसाक है, इसका नाम आईन पाकिस्तान है। जब आप इस आईन पर अमल को यकीनी बनाने में ताउन करते हैं तो हम आपको हाथ से नहीं दिल से भी सैल्यूट करते हैं। लेकिन जब आप या आपके इदारे अपना असल काम छोड़कर सियासी सरगर्मियों का हिस्सा बनते हैं तो हम अवाम की सफ़ों में बेचैनी पैदा होती है और हम तवक्को करते हैं कि हमसे ज़्यादा तशवीश आपकी सफ़ों में फैलनी चाहिए, क्योंकि सियासत, अदालत और सहाफ़त के दायरे में मुदाखलत से आपके इदारे का वक़ार मजरूह होता है। ये पूरी कौम की मुहाफ़िज़ और पूरी कौम के लिए काबिल फ़ख्र फ़ौज है और जब ये किसी एक पार्टी से नत्थी होती है तो मुतनाज़ बन जाती है। अब इस तनाजुर में टैक्स अदा करने वाले एक आम पाकिस्तानी की हैसियत से मैं चंद गुजारिशात आप सबकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। पहली गुजारिश ये है कि imran khan 2002 में ज़्यादा मकबूल थे। वर्ल्ड कप की याद ताज़ा थी, शौकत खानम के कारनामे की याद ताज़ा थी, जवान होने की वजह से इनकी शख्सियत की कशिश भी ज़्यादा थी। तब यूटर्न्स लेना और गालियाँ देना नहीं बल्कि सच इनकी पहचान थी। तब इनके आगे पीछे शहबाज गिल और जुल्फ़ी बुखारी जैसे नहीं बल्कि अवैस गनी और अकबर एस बाबर जैसे नेक नाम लोग नजर आ रहे थे, लेकिन वो चंद नशिस्तें भी हासिल ना कर सके। आप लोगों ने कभी सोचा है कि आखिर वजह क्या बनी जिसकी वजह से इनकी पार्टी सीटों के लिहाज से बड़ी पार्टी बन गई? हम जैसे लोगों के पास बेतहाशा शवाहिद मौजूद हैं और बहुत सारे लोग अब खुद भी गवाहियां दे रहे हैं कि वो ताकतवर हलकों के बाज़ अफराद के दबाव पर या फिर इनकी तरफ से दिए गए लालच की वजह से पीटीआई में शामिल हुए। गुज़िश्ता इंतखाबात से कबल अदलिया, मीडिया, इलेक्शन कमीशन और दीगर इदारों पर imran khan की हिमायत के लिए और दीगर जमातों का रास्ता रोकने के लिए दबाव डाला गया। इससे कबल ऐसे धरनों में आपके इदारों की तरफ से इनकी मदद की गई जिसमें इन्होंने सिविल नाफरमानी का ऐलान किया और बिजली के बिल जलाए। मेरा सवाल यह है कि बाज़ लोग अगर आज अपने इदारे के आईनी रोल तक महदूद होने पर नाराज़ हैं और imran khan की मोहब्बत में अपने इदारों की क़यादत के सामने खड़े हो रहे हैं तो आपने उनको शुरू में ही क्यों ना रोका? आपके इदारे के वकार को ज़्यादा नुकसान गुज़िश्ता इंतखाबात में पहुंचा, जब आपके इदारे के बाज़ लोग हर हरबा इस्तेमाल करके दूसरी पार्टियों से इलेक्टेबल्स पीटीआई में शामिल करवाते रहे। जब बलोचिस्तान में जरदारी के साथ मिलकर हुकूमत में तब्दीली की गई, इलेक्शन के अमल में जब बराह रास्त मीडिया को imran khan को सपोर्ट करने की हिदायत की गई और इन पर तनकीद करने वालों को खामोश करवाया जाता या फिर इन्हें अपने इदारों से निकाला जाता रहा। जब आपके इदारे के लोग पीटीआई के टिकट तकसीम करते रहे, जब आपके इदारे के बावर्दी जवानों से पोलिंग एजेंट्स को निकलवा कर ठप्पे लगवाए गए, जब imran khan को जितवाने के लिए इलेक्शन कमीशन का आरटीएस सिस्टम फेल करवाया गया और जब कासिम सूरी की तरह तीसरे नंबर पर आने वाले लोगों को इंतखाबात में कामयाब डिक्लेयर कर दिया गया और आईएसपीआर की तरफ से मीडिया को हिदायत की गई कि वो imran khan की हुकूमत के बारे में छः माह तक मनफी रिपोर्टिंग ना करें। क्या मैं इंतहाई अदब से पूछ सकता हूँ कि जब ये सब कुछ हो रहा था तो आप लोग क्यों खामोश रहे?
क्या आप लोग नहीं जानते कि imran khan की हुकूमत को जितनी सपोर्ट जनरल कमर जावेद बाजवा और इनकी टीम की तरफ से हासिल हुई, इसकी माजी में कोई और मिसाल नहीं मिलती। लेकिन इसके बावजूद imran khan ने हुक्मरानी के लिए बदतरीन टीम का इंतखाब किया, मुल्की मईशत का सत्यानाश किया। जनरल बाजवा दोस्त ममालिक में जा जाकर ताल्लुकात बनाते और वो खुद मामलात बिगाड़ते रहे। फ़ौज इनको एक सच्चे हमदर्द के तौर पर सबसे बना कर रखने की नसीहत करती रही, लेकिन इन्होंने पकड़ धकड़ और गालम गलोच के कल्चर को आम किया। imran khan की हुकूमत गलतियां करती रही और जिम्मेदार फ़ौज को ठहराया जाता रहा। इन हालात में अगर जनरल कमर जावेद बाजवा और D G I S I general Nadeem Anjum ने फ़ौज की इज़्ज़त और वकार को बचाने और इसे एक पार्टी की बजाय कौमी फ़ौज रखने की खातिर अपने आप को सियासी मामलात से लाताल्लुक़ किया, माजी की तरह इनकी हुकूमत को गैर आइनी सहारे देना छोड़ दिए, सियासतदानों को इनका काम करने के लिए आज़ाद छोड़ा और अदलिया को अपने काम के लिए, तो कौन सा जुर्म किया? imran khan को लाने में आपकी फ़ौज का किरदार वाज़ेह था, लेकिन इनकी हुकूमत की रुखसती में इनके किरदार का कोई सबूत नहीं। इस किरदार पर अगर हम सिविलियन आपकी क़यादत को शाबाश देने लगे तो आप लोगों को तो हज़ार गुना ज़्यादा शाबाश मिलना चाहिए थी। लेकिन ये क्या कि आप पहली मर्तबा अपनी क़यादत के साथ यकज़बान नज़र नहीं आए। इंडिया के मेजर गौरव आर्या कह रहे हैं कि जो नुकसान गालियां पड़वाकर imran khan ने पाकिस्तानी फ़ौज को पहुंचाया वो हम इंडियन खरबों रुपए खर्च करके नहीं पहुंचा सकते थे। लेकिन ना जाने आप लोगों पर imran khan ने क्या जादू कर रखा है, या फिर पीटीआई के वर्कर्स की तरह शायद आप लोगों ने भी अक्ल का इस्तेमाल तर्क कर दिया है कि अपनी फ़ौजी क़यादत के साथ माजी की तरह हम ज़बान नहीं है। अल्लाह के बंदो, कुछ तो सोचो।